हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपने laptop से, अपने डेस्कटॉप से किस तरीके से आप अपने WhatsApp को कनेक्ट कर सकते हैं। इस प्रोसेस को करने के लिए बहुत ही इजी कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करने होंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। लेकिन मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस तरह के और इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे इस चैनल को, The Digital Warrior को, और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें इस तरह की और वीडियोस पाने के लिए। WhatsApp को laptop से कनेक्ट करने के लिए सिंपली आपको इस पर टाइप करना है WhatsApp अपने ब्राउज़र पे और टाइप करके कर देना है ओके। और ये देखिए जो पहला आपका यहाँ WhatsApp डॉट कॉम, आपको उस पर करना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करेंगे ये आपको WhatsApp ले जाएगा अपने साइड पे और ये देखिए इस तरह की यहाँ पे आपको इंटरफेस दिखेगा। आपको यहाँ पे करना है WhatsApp वेब पे क्लिक, इसी पे आपको करना है, ठीक है। जैसे आप करेंगे ये इस तरीके का एक प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके का यहाँ पे आपको एक क्यूआर कोड मिलेगा जिसे कि आपको यहाँ पे स्कैन करना है अपने WhatsApp से। तो इसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना, यहाँ पे बता रखा है सारा प्रोसेस। तो चलिए आइए इसके बारे में एक बार मैं आपको फ़ोन पे ले चल के दिखाता हूँ। तो यह है मेरा WhatsApp अकाउंट। इसमें आपको यहाँ पे साइड में दिख पा रहा होगा थ्री डॉट दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ दिया गया है वेब, WhatsApp वेब। सॉरी मैंने नेट ऑन नहीं किया, एक बार नेट ऑन कर देता हूँ। नेट ऑन कर दिया है। अब आपको इन थ्री डॉट पे क्लिक करना है और WhatsApp वेब पे क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी अपने लैपी से कनेक्ट कर रखा है, तो अगर दोबारा करना चाहते हो आप तो यहाँ पे प्लस की साइन दिख रहा होगा ऊपर, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको इससे अपने जो है डेस्कटॉप पे जो क्यूआर कोड दिख रहा है उसे यहाँ पे स्कैन करना है। सिंपली जैसे आप इसको स्कैन करेंगे आपका जो है laptop आपके WhatsApp से कनेक्ट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे अपने क्यूआर कोड को स्कैन कर दिया और स्कैन करते ही आपको ये WhatsApp पे लेके चला जाएगा, आपके जो भी आपका WhatsApp है उसके ऊपर। उसके बाद आप यहाँ से सिंपली जिसे भी मैसेज करना चाहते हैं उसे मैसेज कर सकते हैं, बहुत ही आसान है, ठीक है। सो, कैसा लगा आपको वीडियो, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। So thank you very much watching this video.